जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, अगर आप सिंपल 10 पास हो तो आप सभी लोगों के लिए सीआरपीएफ की तरफ से एक ऐसी भर्ती निकाली गई है जिसमें कोई भी पेपर वेपर नहीं होगा और इसमें वर्दी भी मिलेगा, हथियार भी मिलेंगे। और इसका सैलरी पता है कितना है? सैलरी का तो मत पूछो मेरे भाई, सैलरी पूरा सत्तर हज़ार है। आप लोगों को मेरे बातों पर भरोसा नहीं हो रहा है ना, आप कुछ लोग कमेंट करेंगे ना कि ये लड़का पगला गया है, तो हाँ मैं पगला गया हूँ। आप लोगों को मेरे बातों पर भरोसा नहीं हो रहा है ना, तो मेरे गुरु जी का बात आप लोग सुन लो, ठीक है ना। हर जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करना ताकि दूसरे भाइयों को भी पता चले कि सीआरपीएफ की तरफ से एक ऐसी भर्ती निकाली गई है जो सिंपल 10 पास से है और इसमें मिनिमम एज अट्ठारह साल मांगा गया है, मैक्सिमम एज तेईस साल मांगा गया है और उम्र में कैटेगरी के हिसाब से छूट भी मिल जाएगा। और इसका फार्म कितने तारीख तक भरे जाएंगे? अगले महीना में पंद्रह फरवरी तक इसके फार्म भरे जाएंगे, ठीक है ना। पहले गुरु जी का आप लोग बात सुनो, उसके बाद से मैं इस भर्ती के बारे में आप लोगों को पूरा विस्तार से बता रहा हूँ।
अगर आप दसवीं पास है तो बिना परीक्षा दिए सरकारी नौकरी सीआरपीएफ को नौकरी आपको मिल सकता है। जी हां गाइस, दरअसल सीआरपीएफ में कांस्टेबल के पदों में भर्ती निकाली गई है। इसके लिए बस आपको दसवीं पास होना चाहिए, आपका उम्र 18 से 23 साल के बीच में होना चाहिए और इसका सैलरी जो है सत्तर हजार तक है। अगर आप इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट स्क्रीन पे दिया हुआ है। और हां, 15 फरवरी से पहले अप्लाई करना है। जो लोग दसवीं पास है उनको ये वीडियो जरूर भेज देना, बड़ा सुनहरा मौका है। जो लोग पढ़ाई करते हैं उनको ये वीडियो जरूर भेज देना, जो लोग सरकारी नौकरी करना चाहते हैं।
मैं आप लोगों से एक बात बोलूंगा तो आप लोगों का दिल टूट जाएगा। यहाँ जब आपका दिल टूटेगा ना, वो बात समझ में आ रहा है, लेकिन जब इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देखकर आप लोग परेशान हो रहे हो ना कि भाई कहाँ से फार्म भरना है, ये जो सीआरपीएफ की भर्ती निकाली गई है इसमें हम कैसे सिलेक्शन ले पाएंगे। देखो ऐसा नहीं है कि ये सीआरपीएफ की भर्ती नहीं निकाली गई है, ये भर्ती निकाली गई है, महीना में पंद्रह तारीख तक इसमें फार्म भरे जाएंगे। हमारे गुरुदेव बोल रहे हैं कि इसमें कोई भी पेपर वेपर नहीं देना है। मैं मानता हूँ इसमें कोई भी पेपर वेपर नहीं देना है। आप तो इंस्टाग्राम पर पूरा ढिंढोरा पिटवा दिए हो, पूरा बवाल मचा दिए हो और लड़के लोग एकदम पगला गए हैं कि भाई पेपर नहीं देना है, सीआरपीएफ में भर्ती निकाली गई है, सत्तर हजार सैलरी है, बिना पेपर का दो ही तीन भर्ती निकाला जाता है। और उसके बारे में मैं आप लोगों को हमेशा बताते रहता हूँ। अब वो सब भर्तियां आने भी वाली हैं, उसके बारे में मैं पूरा विस्तार से आप लोगों को बताऊंगा। एक इंडियन आर्मी पोर्टर का भर्ती निकाला जाता है जिसका सैलरी काफी अच्छा खासा रहता है, उसमें कोई भी पेपर वेपर नहीं देना रहता है, बस नॉर्मल दौड़ होता है, नॉर्मल मेडिकल होता है, उसके बाद से वो लोग भर्ती कर देते हैं। उसका जो भी काम होता है उसके बारे में मैं आप लोग को पहले भी बता चुका हूँ और फिर से मैं आप लोग को विस्तार से बता दूंगा। और वो भर्ती कब आने वाली है वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है ना। और दूसरा जो एयरपोर्ट होता है ना, एयरपोर्ट पर मतलब जो भर्ती निकाली जाती है उसमें कोई पेपर वेपर नहीं होता है। अभी काफी सारे एयरपोर्ट पर मतलब अब भर्ती निकाली जाएंगी, 2024 आ गया है ना, तो अब बहुत सारे एयरपोर्ट पर भर्ती निकाला जाएगा तो उसमें भी कोई पेपर वेपर नहीं होता है, बस इंटरव्यू होता है और सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है ना। तो मतलब यही सारी भर्तियां जैसे बिना पेपर का निकाला जाता है। बाकी ये जो पैरामिलिट्री होता है ना, जैसे एसएससी जीडी होता है, CRPF, बीएसएफ, आईटीबीपी, तो इन सब में ना जैसे जिसमें पेपर नहीं होता है उसमें स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट मांगता है। सेम उसी तरह से ये जो सीआरपीएफ जीडी की भर्ती निकाली गई है all india के लिए, इसमें एक वैकेंसी है, 10 पास से है, लेकिन 10 पास के साथ साथ स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट मांगा है। इसमें पेपर नहीं होगा लेकिन दौड़ाएंगे सब, ठीक है ना। अगर कबड्डी का मतलब प्लेयर हो ना तो कबड्डी खिलाएंगे सब, अगर शूटिंग का हो ना तो मतलब शूटिंग कराएंगे सब, ठीक है ना। भले से पेपर हो चाहे ना हो लेकिन ट्रायल होगा। आप ये नहीं बता बता सकते थे कि भाई इसमें जैसे दौड़ होगा, ट्रायल होगा, ये स्पोर्ट्स वाला भर्ती है, ये भी तो आप बता सकते थे ना, पता नहीं हो। अब जितने भी लड़के उस वीडियो को देख रहे हैं वो लोग पगला रहे हैं और हमारे पास वो वीडियो भेज रहे हैं, तो सुधर जाओ, ठीक है ना, सुधर जाओ। सरकार इतना सुबहित नहीं है कि ऐसी भर्ती निकाल देगी जिसमें मतलब कोई एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट नहीं मांगेगी, जैसे आईटीआई का सर्टिफिकेट, स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट नहीं मांगेगी और बिना पेपर कराए भर्ती करा देगी। और ट्रायल पास करना भी आसान नहीं होता है, ठीक है ना। नसिया दुहा जाए नौकरी लेवत के, ठीक है ना। इतना आसानी से नौकरी नहीं मिल जाई। तो इंस्टाग्राम पर जो बवाल मचौले वाला ना मूर्ख गुरुदेव कहीं के, ऐसा बवाल ना मचाओ, ठीक है ना। यूट्यूब पर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो रोज ऐसा वीडियो बना रहे हैं, ये भर्ती आ गई, वो भर्ती आ गई, लेकिन मैं देखता हूँ इतना परेशान हो जाता हूँ, भाई कहाँ भर्ती आई है, उसके बारे में पता करने का कोशिश करता हूँ, वो भर्ती आई ही नहीं रहती है, तो बड़ा गुस्सा लगता है, लेकिन कंट्रोल कर लेता हूँ, उन लोगों के खिलाफ वीडियो नहीं बनाता हूँ। लेकिन जब दिमाग पगलाएगा तो उन लोगों के खिलाफ वीडियो बनाऊंगा, ठीक है ना। वीडियो बनाने वाले लोग भी सुधर जाओ, ठीक है ना।